Hey guys welcome back to Movies Bold काफ़ी समय से मैंने बहुत सी मूवीज़ कवर की हैं, पर काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि हॉरर मूवीज़ के ऊपर वीडियो बनाया जाए। वैसे तो मैंने बहुत सी हॉरर मूवीज़ पहले भी कवर की हैं, पर मैंने सोचा कि इस वीडियो के अंदर अंडर रेटेड हॉरर मूवीज़ को कवर किया जाए। इसीलिए इस वीडियो के अंदर मैं जितनी भी हॉरर मूवीज़ को कवर करने वाला हूँ, उनकी बात करने वाला हूँ, उन मूवीज़ को आपने पहले कभी भी नहीं देखा होगा, उनका नाम भी नहीं सुना होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस लिस्ट की most of the movies Hindi में ही अवेलेबल हैं। इट मीन्स आपको इन मूवीज़ को समझने में कोई भी समस्या नहीं होगी। इसीलिए अगर आप कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। हमारी फ़र्स्ट मूवी है द वैलिंग ये मूवी 2016 में आई थी। ये Korean horror drama mystery movie है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक बहुत अजीब से गाँव की। अजीब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ पे बहुत से अजीबो गरीब मर्डर हो रहे हैं। अब मर्डर तो वैसे नॉर्मल होते हैं, लेकिन यहाँ पे ट्विस्ट ये है कि जो मर्डर करने वाला है वो मर्डर करके कहीं भागता नहीं है, वो उसी जगह पे लाश के पास मौजूद रहता है। और जब पुलिस वाले आते हैं देखने के लिए तो उनको ऐसा लगता है कि ये बंदा किसी के वश में, ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने इसे पॉजिस कर रखा और वो खुद भी मर जाता है। और इन्हीं सब चीज़ों की वजह से गाँव वालों के बीच में बहुत ज़्यादा डर बना हुआ है और गाँव वालों का ये मानना है कि एक जापानीज़ बंदा जो कुछ समय पहले यहाँ पे आया था, उसके आने के बाद से ये सारी चीज़ें हो रही हैं, इसीलिए इन लोगों को लगता है कि उस जापानीज़ बंदे का हाथ है इसके पीछे और वो काला जादू करना जानता है। दूसरी तरफ़ इस केस को इन्वेस्टिगेट करने की ज़िम्मेदारी दी जाती है एक पुलिस ऑफिसर को, जो कि बहुत ज़्यादा कामचोर पुलिस वाला, उसको कुछ भी इंटरेस्ट नहीं है इस केस को सॉल्व करने में। उसको तो ये है कि लोग मरते हैं तो मरे, उसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। पर उसके लिए मुश्किलें तब खड़ी हो जाती हैं जब उसको वही लक्षण जो कातिलों के अंदर देखते हैं, अपनी बेटी के अंदर दिखने लगते हैं, उसके शरीर पे भी वैसे ही निशान दिखने लगते हैं, जिसका एट द एंड अंजाम मौत ही है, जिसके बाद ये एक्शन में आता है और पता लगाना चाहता है कि आखिर इन सब चीज़ों के पीछे कारण क्या है। तो कारण क्या है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए, आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में प्राइम वीडियोस पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में seven point four out of ten IMDb पर। हमारी सेकंड मूवी है जू ऑन द ग्रज ये मूवी 2002 में आई है। ये एक जापानीज हॉरर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें एक औरत की कहानी देखने को मिलती है जो एक नए घर के अंदर रहने के लिए आती है। जिस घर के अंदर आज तक जो लोग भी आए हैं वो लोग कभी भी यहाँ से ज़िंदा वापस नहीं गए, या तो वो लोग मारे गए हैं या तो वो लोग गायब हो गए हैं, क्योंकि काफ़ी समय पहले यहाँ पे एक औरत का उसके बच्चे का मर्डर हो गया था, जिसकी वजह से लोगों का ये मानना है कि इस घर के अंदर उन दोनों की आत्मा घूम रही है। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इस मूवी को रेटिंग्स मिला six point seven out of ten IMDb पर। हमारी थर्ड मूवी है गुड नाइट मॉमी। ये मूवी 2014 में आई है। ये एक हॉरर मिस्ट्री थ्रिलर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है दो जुड़वा बच्चों की, जो लोग काफ़ी समय बाद अपनी माँ से मिलने के लिए उनके घर के अंदर आते हैं और ये घर शहर से बहुत ज़्यादा दूर होता है, इतना दूर कि अगर इनको अचानक से मदद की ज़रूरत पड़े तो ये लोग किसी से मदद भी नहीं मांग सकते। पर फिर भी इनकी मॉम यहाँ पे अकेले रहती हैं। जब ये लोग घर पे आते हैं तो उनको चीज़ें काफ़ी अजीब लगती हैं, क्योंकि इनकी मॉम ने अपने मुंह पे पट्टी बांध रखी है और उन्होंने कहा कि उन्होंने सर्जरी करवाई, इस वजह से उन्होंने मुंह पे पट्टी बांधी है। लेकिन बच्चों को उनके बिहेवियर में चेंजेस लगने लगते हैं। वो एक बच्चे के साथ तो अच्छा बिहेव करती है, दूसरे के साथ अच्छा बिहेव नहीं करती और इनको कुछ ऐसी चीज़ें पता लगती हैं जिससे इनको ये अंदाज़ा हो जाता है कि इनकी जो मॉम बनने का नाटक कर रही है वो एक्चुअल में कोई और है। तो आगे ये लोग क्या करते हैं वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। वैसे ये मूवी सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो इसका एक रीमेक बना है 2022 में, अभी हाल ही में बना है, उसे आप अमेजॉन प्राइम वीडियोज़ पर हिंदी लैंग्वेज में देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में 6.7 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी फोर्थ मूवी है लेक मंगो। ये मूवी 2008 में आई है। ये एक ड्रामा हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक डैड की, यानी कि एक पिता की, जो अपनी बेटी और बेटे के साथ जाते हैं नहाने के लिए तालाब के अंदर। ये लोग वहाँ पे काफ़ी इंजॉय करते हैं, नहाते हैं। बाप वहाँ से चला जाता है अपने घर के अंदर, बेटा भी चला आता है, उसको लगता है कि उसकी बहन और नहा ले तो उसको वहाँ पे नहाने देता है। लेकिन काफ़ी समय बीत जाने के बाद भी जब इनको इनकी बेटी नहीं मिलती, ये लोग जाके वापस देखते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पर इनको इनकी बेटी का टॉवल मिलता है। It means अभी तक वो पानी से बाहर नहीं आई है, जिसके बाद पुलिस वालों को इन्फॉर्म कर देते हैं ये लोग और काफ़ी समय ढूंढने के बाद इनको इनकी बेटी की डेड बॉडी मिल जाती है। लेकिन जब से इनकी बेटी मरी है, डेड बॉडी मिली है, फ्यूनरल हुआ है, उसके बाद से इन लोगों को काफ़ी अजीबोगरीब सपने आना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये लोग अपने काम में बिजी हो जाते हैं, रात में भी नहीं सोते ताकि ये लोग उन सपनों से बच सकें। और उन्हीं सभी सपनों से बचने के लिए, बुरी यादों से बचने के लिए इस लड़की का भाई कैमरे में फ़ोटोज़ खींचना शुरू करता है, क्योंकि इसे शौक होता है फ़ोटोज़ खींचने का। पर एक दिन जब ये फ़ोटोज़ खींच रहा होता है तो इसे इसकी बहन दिखाई देती है उन फोटोज़ के अंदर, जिसके बाद आगे क्या होता है वही आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिला 6.3 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी सिक्स मूवी है मिड समर। ये मूवी 2019 में आई है। ये एक ड्रामा हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक कपल के और उनके दोस्तों की, जो लोग मिलकर जाते हैं यूरोप में ताकि ये लोग वहाँ पे घूम सकें। और उन्हीं सब जगहों में से एक जगह ये लोग सेलेक्ट करते हैं जो कि एक छोटा सा गांव होता है, रूरल गांव होता है, जहाँ पे अक्सर लोग वहीं पे रहते हैं, बाहर नहीं जाते, शहर से बिल्कुल डिसकनेक्टेड होते हैं। ऐसे गांव में ये लोग जाकर रुकने का फैसला करते हैं। और उसी समय उस गाँव के अंदर एक फेस्टिवल चल रहा होता है जो कि हर नब्बे साल में आता है, और ये लोग भी डिसाइड करते हैं कि ये लोग इस फेस्टिवल के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। और यही इनके जीवन की सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि इनको नहीं पता कि आखिर ये लोग कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट करने वाले हैं और इसके रूल्स क्या हैं, यहाँ पे क्या होता है उसके बारे में इनको कुछ भी नहीं पता, और इन्होंने बिना सोचे समझे इस फेस्टिवल में सम्मिलित हो गए। ऐसे में आगे क्या होता है वही आप इस मूवी के अंदर देखिए। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स में 7.1 आउट ऑफ 10 IMDb पर। हमारी सेवंथ मूवी है ब्लैक बॉक्स। ये मूवी 2020 में आई है। इस मूवी के अंदर में एक कहानी देखते हैं एक आदमी की जो अपनी पत्नी के साथ कहीं पे जा रहा होता है कार ड्राइव करके, पर रास्ते में कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी पत्नी की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है और इसकी भी मेमोरी चली जाती है। साथ में इसकी एक बेटी होती है जिसके बारे में इसे कुछ चीज़ें पता होती हैं, लेकिन पूरी तरीके से ये अपनी मेमोरी खो चुका है, कुछ ही चीज़ें इसको याद हैं। जिस चीज़ को ठीक करने के लिए ये एक टेक्नोलॉजी का सहारा लेता है जिसको ब्लैक बॉक्स कहा जाता है। ये टेक्नोलॉजी इसकी मदद करती है इसकी याददाश्त को वापस लाने में, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी इसे उसकी याददाश्त की दुनिया में लेके जाएगी ताकि उन सभी चीज़ों को वापस महसूस कर सके और अपनी याददाश्त को वापस ला सके। लेकिन दिक्कत ये हो जाती है कि इस ब्लैक बॉक्स की वजह से ये असली दुनिया के अंदर और नकली दुनिया के अंदर फ़र्क करना भूल जाता है, इसको समझ में नहीं आता कि ये इस समय असली दुनिया के अंदर है या नकली दुनिया के अंदर, क्योंकि ब्लैक बॉक्स से निकलने के बाद भी इसे बहुत सारी चीज़ें अजीब दिखाई देती हैं जो कि रियल वर्ल्ड के अंदर पॉसिबल ही नहीं है। तो आखिर क्या चक्कर है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को इंग्लिश लैंग्वेज में प्राइम वीडियोस पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में six point two out of ten IMDb पर। हमारी एट्थ मूवी द प्लेटफॉर्म, ये मूवी 2019 में आई है। ये एक हॉरर साइंस फिक्शन मूवी है, जिस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक जेल की, जहाँ पे एक आदमी जाता था कि ये छह महीने यहाँ पे बिता सके। इस जेल के अंदर कैदी जो भी खाना मांगते हैं उन्हें वो सारा खाना मिलता है, पर यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है। कैदी जो भी खाना मांगेंगे उसे एक बहुत बड़ी टेबल के ऊपर जो लिफ्ट की तरह ऊपर जाती है उसके अंदर रख दिया जाएगा। खाना शुरू होगा फ्लोर जीरो से, यानी कि ग्राउंड फ्लोर से। वहाँ पे जिसको भी जो भी खाना होगा वो खा लेगा, लेकिन कोई भी कुछ भी अपने पास रख नहीं सकता। अगर रखा तो उसकी अलग से सजा मिलेगी। यहाँ पे किसी को भी ये नहीं पता कि यहाँ पे एक्चुअल में कितने फ्लोर हैं। अगर हम मान लें कि इस बिल्डिंग के अंदर 500 फ्लोर हैं या 100 फ्लोर हैं, तो आप सोच के देखिए एक टेबल के अंदर कितना खाना आ जाएगा। मान लेते हैं सारा खाना रख भी दिया, लेकिन जो लोग हैं यहाँ पे वो सब कैदी हैं। वो लोग खाना खाते हैं और बाकी खाना बर्बाद कर देते हैं और काफ़ी बार तो यूरिनेट कर देते हैं, उस खाने को बिल्कुल बेकार कर देते हैं। ऐसे में सबसे ऊपर वाले फ्लोर तक क्या खाना पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा और वो लोग कैसे जिंदा रहते हैं और कौन सी जंग हमें इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगी, वही आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये मूवी इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है, आप इसको नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले seven point zero out of ten IMDb पर। हमारी नाइन्थ मूवी द क्रेजीज, ये मूवी 2010 में आई है। ये एक एडवेंचर हॉरर मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक छोटे से टाउन की, जहां पे एक दिन अचानक से एक फाइटर प्लेन आके क्रैश हो जाता है, जिसके बाद से उस शहर के अंदर एक बहुत भयानक वायरस फैल जाता है, जिसकी वजह से सब लोग एक दूसरे को मारने लगते हैं और लोग ज़ॉम्बीज़ के अंदर कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से मिलिट्री एक ऑपरेशन चलाती है कि जितने भी लोग उस शहर के अंदर उन सबको वो लोग देखते ही मार देंगे। ऐसे में हमारा हीरो किस तरह अपनी फैमिली को बचाता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। इसको रेटिंग्स मिले six point five out of ten IMDb पर। हमारी last movie girl on the third floor, ये मूवी 2019 में आई है। एक ड्रामा हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी के अंदर हमें एक आदमी की कहानी देखने को मिलती है जिसे एक दिन पता लगता है कि वो बाप बनने वाला है, जिसकी वजह से वो काफ़ी खुश होता है और वो सारी चीज़ों को ठीक करना चाहता है। इसीलिए ये एक घर खरीदता है जिस घर के अंदर थोड़ा सा काम करना होता है ताकि उस घर को रहने लायक बनाया जा सके। ये उस घर के अंदर अपने दोस्त के साथ जाता है ताकि ये उस घर को ठीक कर सके, लेकिन वहां पे इनको ऐसा लगने लगता है कि जैसे इस घर के अंदर कोई आत्मा नहीं है, ये पूरा का पूरा घर ही जिंदा है। तो आखिर सच्चाई क्या है वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को इंग्लिश लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। सो गाइस, आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।